नमस्कार सर, एक और नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आज के हैं एक बने हुए मकान की जानकारी लेकर। तो अगर आप इस बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में दे दी जाएगी। मालिक का मोबाइल नंबर भी दे दिया जाएगा। अगर आप ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं और पूरी डिटेल आपको इस मालिक से भी संपर्क करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं रोज़ की तरह एक ही बात बोलूँगा कि जो लोग वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करके ऑल पे सिलेक्ट कर लेना है ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो होगी, अगली वीडियो आने वाली है, वो सबसे पहले आपको मिल जाएंगी। तो चलिए इस बने हुए मकान के बारे में हम आपको पूरी डिटेल दे देते हैं। ये जो बना हुआ मकान दिखाया जा रहा है, यही मकान bikau hai. बात कर लेते हैं इसके टोटल एरिया की, तो मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको बना हुआ मकान मिल जाता है सिर्फ और सिर्फ 50 गज में आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस बने हुए मकान के अंदर कमरे की, तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको कितने कमरे देखने को मिल जाते हैं इस बने हुए मकान के अंदर। तो कमरे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे चार, जो कि कमरे काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और गाड़ी पार्किंग की बात करें तो यहाँ पे एक फोर व्हीलर खड़ी करने की व्यवस्था यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। और बात करते हैं टू व्हीलर की, तो टू व्हीलर भी यहाँ पे एक खड़ी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। बात कर लेते हैं बाथरूम की, तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको एक बाथरूम भी देखने को मिल जाता है। और फ्रंट साइड में जो आपको रास्ता मिलेगा, ये रास्ता हम आपको बता देते हैं, इसके फ्रंट साइड में जो आपको रास्ता मिलेगा ये आपको 25 फीट का कच्चा रास्ता देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं लाइट की व्यवस्था, तो लाइट यहाँ पे आपको 24 घंटे प्रॉपर इस बने हुए मकान के अंदर मिलती रहेगी। तो पूरी जानकारी आपको मैंने दे दिया है और मैं ये बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको कौन-कौन सी व्यवस्थाएं देखने को मिल जाती है इस बने हुए मकान के अंदर। तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको कौन-कौन सी व्यवस्थाएं देखने को मिल जाती हैं। चलिए हम आपको घर के अंदर तरफ ले चलते हैं और पूरी डिटेल यहाँ पे आपको हम दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा किचन। ये किचन काफ़ी सुंदर क्वालिटी का आपको देखने को मिल जाता है। ये किचन काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिल जाता है। ये आपको मिल जाएगा, ये जो आपको दिखाया जा रहा है ये आपको बेडरूम देखने को मिल जाता है। ये बेडरूम काफ़ी बेहद अच्छा क्वालिटी के साथ आपको बेडरूम दे देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको जीने मिल जाएंगे, ये भी जीने काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको जीने भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो हम आपको डाइनिंग एरिया भी दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको डाइनिंग एरिया हॉल देखने को मिल जाता है।
और डाइनिंग एरिया के नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको फर्श देखने को मिल जाती है, जो कि फर्श काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको लैट्रिन भी देखने को मिल जाती है, ये भी लैट्रिन काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ और अच्छी मजबूती के साथ आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल रहा है। और कीमत भी इसका कम, बहुत ही कम आपको मिल जाएगा। इसकी कीमत बहुत ही कम कीमत में आपको देखने को मिल जाएगा। कीमत तो मैंने आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा, तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। पूरी डिटेल आपको हम इसी वीडियो में देने वाले हैं। और यहाँ पे आगे हम और इसका व्यू भी दिखा देते हैं कि ये कौन सी सिटी में आपको देखने को मिल जाता है। इसका व्यू काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ यहाँ पे आपको व्यू भी देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छी ये सिटी आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको जीने भी देखने को मिल जाएंगे, मैंने आपको जानकारी दे दिया है। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा समर, जो कि समर आपको बिल्कुल फ्री में इस बने हुए मकान के साथ मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है किचन। एक बार फिर से हम आपको इसका आपको जानकारी दे देते हैं और सिटी का व्यू हम आपको दिखा देते हैं। अच्छी सिटी में आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। ये आपको सिटी देखने को मिल जाती है, जो कि सिटी काफ़ी बेहद अच्छी क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिल जाती है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। तो समर तो इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है, इसकी जानकारी हम आपको वाटर लेवल की दे देते हैं। अगर आप इसमें अन्य चीज़ें लगाना चाहते हैं पानी से अन्य रिलेटेड, जैसे समरसेबल या और वाटर लेवल या समरसेबल या बोरवेल या नल लगाना चाहते हैं, तो मैं आपको यहाँ का वाटर लेवल की दूरी बता देते हैं। यहाँ पे 150 फुट पे आपको पानी मिल जाता है, क्योंकि इसका जो समर हुआ है 150 ही फुट पे हुआ है इसका समरसेबल। इसके अलावा हम आपको ये बता देता हूँ कि इस बने हुए मकान से लगभग आपको कौन-कौन सी सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। जैसा इस बने हुए मकान से लगभग दो किलोमीटर की दूरी चल के आपको पेट्रोल टंकी भी देखने को मिल जाती है। चार किलोमीटर की दूरी चल के आपको हॉस्पिटल भी देखने को मिल जाता है और छः किलोमीटर की दूरी चल के आपको कॉलेज भी देखने को मिल जाता है। और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। और मैं ये बता देता हूँ कि ये बना हुआ मकान आपको किसके नाम से देखने को मिल जाता है। तो इस जो मकान बेचने मालिक हैं, इनका नाम आपको बता देते हैं। इनका नाम है सुरेश कुमार अवस्थी और इन्हीं के नाम से आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। पूरी डिटेल आपको मैंने दे दिया है। और इस मालिक की कास्ट हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं। इस मालिक की कास्ट है ओबीसी की, जो कि आपको इस बने हुए मकान में किसी भी तरह का आपको विवाद देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो इसका हम आपको करेक्ट लोकेशन बता देते हैं कि ये बना हुआ मकान आपको किस सिटी में देखने को मिल जाता है। स्टेट इसका क्या है? स्टेट इसका है उत्तर प्रदेश और ये बना हुआ मकान आपको उत्तर प्रदेश में ही देखने को मिल जाता है।
यहाँ पे जो जिला लग रहा है, इस ज़िले का हम आपको नाम बता देते हैं। इस ज़िले का नाम है सोनभद्र और यहीं पे आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। गोमती नगर टोले से 25 किलोमीटर की दूरी चल के रिंग रोड हाईवे एन एच फोर मिलेगा। इसके जस्ट तीन किलोमीटर की दूरी चल के आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में खरीदना चाहते हैं, ये सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं। तो मालिक का मोबाइल नंबर नोट कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मालिक का नंबर है seven nine one two four nine one four nine. ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। अगर आप ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। अगर आप कॉल करना नहीं चाहते हैं और इस बने हुए मकान के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और इसका लोकेशन जानना चाहते हैं, अच्छे से लिखा हुआ और इसका करेक्ट लोकेशन जानना चाहते हैं जीपीएस मैप के द्वारा, तो चले जाना है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पे आपको एक छोटी सी लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे जैसे टच करेंगे तो पूरी डिटेल आपके सामने वहाँ पर ओपन हो जाएगी। और कीमत हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं, ये बना हुआ acchi city के अंदर बना हुआ मकान मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ बारह lakh rupaye में। तो खरीदना चाहते हैं, पूरी जानकारी आपको मैंने दे दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना।